शुरू कर दिया जाए। चौथे चरण के मतदान में जनता के उत्साह पूर्वक मतदान करने के लिए पहले तो मैं बधाई देता हूं और जबरदस्त मतदान ये Bharatiya Janata Party के लिए हर प्रकार से शुभ संकेत हैं। और अगर एक लाइन में मैं पूरे मतदान पे अपनी टिप्पणी करूं तो यही कहूंगा कि साइकिल पंचर हो गई है, हाथी बेहोश हो गया और Bharatiya Janata Party का कमल चौथे चरण में भी बहुत ही शानदार ढंग से खिला है। आज पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर जो उत्साह मैं देख रहा हूं वह उत्साह 2017 में जो हम लोगों ने शुरू में दावा किया था कि हम 300 से अधिक सीटें जीतेंगे, उस दावे को इतना बल जनता के द्वारा मिला है। और इस चुनाव में जिस प्रकार से जनता ने आगे आकर के Bharatiya Janata Party के प्रत्याशियों की लड़ाई लड़ी है और जिस प्रकार से नोटबंदी का जनता ने समर्थन किया है, उसकी मैं बहुत प्रशंसा करता हूं। और माननीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नोटबंदी का जो फैसला हुआ, उस फैसले का भी इस चुनाव पे बहुत प्रभाव पड़ा है और जनता नोटबंदी का समर्थन करते हुए Bharatiya Janata Party के पक्ष में मतदान कर रही है। लोगों में समाजवादी की जो सरकार चली है, इस सरकार के प्रति जबरदस्त गुस्सा है। प्रदेश की कोई ऐसी विधानसभा सीट नहीं है जहां समाजवादी पार्टी के पदाधिकारी, समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता समाजवादी पार्टी का झंडा लगा करके गुंडागर्दी ना किए हो। सपा ने सपा का झंडा लगा करके जैसे गुंडागर्दी का प्रमाण पत्र अर्जित कर लिया हो, इस प्रकार से पूरे प्रदेश में लोगों को सताया है। इनके कई विधायक, कई मंत्री, कई पदाधिकारियों के ऊपर इस प्रकार के गंभीर आरोप लगातार लगते रहे हैं। और प्रदेश में दौरे में भ्रमण के दौरान यह पाया भी हूं कि कई स्थानों पर इनके विधायक और मंत्रियों ने भी कहीं मंदिर की जमीन, कहीं सरकारी जमीन इस प्रकार से कब्जा करके उसको बेचने का भी काम किया है। भाजपा की सरकार आने के बाद शपथ लेने के बाद 60 दिन के अंदर अवैध रूप से गुंडई के बल पर कब्जा की गई जमीनों को खाली कराने के लिए अभियान चलाया जाएगा और कठोरतम कार्रवाई की जाएगी। Bharatiya Janata Party अब चूंकि पूर्वांचल के हिस्से में चुनाव आज बुंदेलखंड का संपन्न हो गया, पूर्वांचल का पूरा का पूरा क्षेत्र चुनाव की दृष्टि से अब बचा हुआ है और हमने पूर्वांचल जो अत्यधिक पिछड़ा क्षेत्र, उस पिछड़ेपन को दूर करने की दृष्टि से पूर्वांचल विकास बोर्ड का गठन करने, पूर्वांचल के क्षेत्र में भूमिहीन किसानों की एक बड़ी संख्या है, उनके लिए दीनदयाल सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत 2 लाख रुपया का सुरक्षा बीमा देने और ऐसे किसानों को गोधन योजना के अंतर्गत दुधारू पशु गाय और भैंस या उपलब्ध कराने, जिससे उनके जीवन के अंदर भी आय का स्रोत हो सके और परिवार का जीवन स्तर आगे उठ सके। सपा सरकार जो 5 साल की इनकी नाकामी रही है, उस नाकामी के कारण जो भ्रष्टाचार हुआ है, जो किसानों के साथ अन्याय हुआ, जो केंद्र सरकार के द्वारा मुआवजे के रूप में जो राहत राशि भेजी गई उसका भी वितरण नहीं हुआ। इसको लेकर के भी किसानों में जबरदस्त गुस्सा है और Bharatiya Janata Party ने उत्तर प्रदेश के किसानों की बदहाल स्थिति को ध्यान में रखते हुए जो उनका जो सीमांत और लघु हमारे किसान हैं उनके कर्जे को माफ करने का भी निर्णय लिया है। 5 साल की नाकामी, कुशासन और अपराध के कारण मैं यह देख रहा हूं कि समाजवादी पार्टी की करारी पराजय यह तय है। आज महाराष्ट्र के अंदर और 2 दिन पहले उड़ीसा के अंदर अगर मैं कहूं कि पंचायत से लेकर के पार्लियामेंट तक मोदी जी का डंका बज रहा है, भाजपा का डंका बज रहा है, तो कोई उसमें गलत शब्द नहीं होगा। Bharatiya Janata Party की सरकार आने के बाद यह भी हम लोगों ने तय किया है कि अभी अखिलेश यादव जी ने कसम खाई कि गंगा की कसम खा के कहते हैं 24 घंटे बिजली देने का काम किए। लेकिन श्री अखिलेश यादव जी से मैं पूछना चाहता हूं, यह कसम किस तारीख से किस तारीख तक के लिए खा रहे हैं? चुनाव के दौरान के लिए कसम खा रहे हैं कि चुनाव की संभावना को देख करके कुछ दिन के लिए कसम खा रहे हैं? आज भी जिन गांवों के अंदर, जिन क्षेत्रों के अंदर चुनाव संपन्न हो गए, वहां बिजली गायब हो गई। चुनावी बिजली को कसम खा करके झूठ बोलना और झूठ बोल करके जनता की आंख में धूल झोंकना, ये श्री अखिलेश यादव जी का स्वभाव हो गया है। शुरू में फर्जी विज्ञापन के आधार पर एक्सप्रेस वे और जो इन्होंने मेट्रो ट्रेन का विज्ञापन निकाला उस पर हाई कोर्ट तक को रोक लगानी पड़ी। लेकिन मेरा उस पर एक आरोप और है गंभीर रूप से कि मेट्रो ट्रेन अखिलेश यादव जी के कार्यकाल में जो बनी है, इस मेट्रो ट्रेन में पर किलोमीटर का खर्चा कितना आया है और नोएडा के अंदर जो ट्रेन मेट्रो लाइन बनी है उसका खर्चा कितना आया है, या दोनों का वो हिसाब दें। लगभग 1 अरब रुपए पर किलोमीटर की गड़बड़ी की आशंका यह मैं व्यक्त करता हूं और इसका जवाब चाहिए कि लखनऊ मेट्रो के लिए जो टेंडर हुए थे उसमें L1 company कौन थी और उसको किन कारणों से हटाया गया था, इसका भी अखिलेश यादव जी को जवाब देना चाहिए। ये भ्रष्टाचार इस सरकार ने बड़े पैमाने पर किया है और उस भ्रष्टाचार के तमाम कारणों का भाजपा की सरकार के द्वारा जांच कराने का भी काम होगा। मैंने कंपनी का नाम नहीं बोला है, मैं अभी कंपनी का नाम दे दूंगा आपको, मेरे पास नाम है। लेकिन अखिलेश यादव जी से मैं जानना चाहता हूं कि श्री अखिलेश यादव जी ये बताएं, मेट्रो के लिए जो टेंडर हुआ था उस टेंडर में L1 company कौन थी, L1 lowest company कौन थी, और उस लोएस्ट कंपनी को टेंडर ना दे करके दूसरी जो कंपनी को उन्होंने टेंडर देने का काम किया है, क्यों किया है? और नोएडा और लखनऊ के मेट्रो के बनाने का खर्चा लगभग 1 अरब रुपए पर किलोमीटर की बढ़ोतरी क्यों हुई है, इसका अखिलेश यादव जी को जवाब देना चाहिए। लगभग 200 करोड़ रुपए मैं जो बोल रहा हूं, मैं अखिलेश यादव जी से जवाब चाहता हूं। जरूरत पड़ेगी तो मैं उनके सामने प्रमाण पत्र रख दूंगा। पहले वो बतावें कि दोनों में अंतर है कि नहीं है। कंपनी जिसने L1 जो लोएस्ट कंपनी थी उसको टेंडर क्यों नहीं दिया है, किसके कारण नहीं दिया है, कौन से कारण ऐसे थे, इसका जवाब अखिलेश जी को देना चाहिए। दूसरा, एक्सप्रेस वे देश के अंदर राष्ट्रीय राजमार्ग बन रहे हैं, राष्ट्रीय राजमार्गों की उत्तर प्रदेश के अंदर बन रहे हैं, पर किलोमीटर क्या खर्चा आ रहा है और इन्होंने जो एक्सप्रेस वे बनाया उसमें पर किलोमीटर क्या खर्च आया, इसका भी अंतर क्यों आया, इसका भी अखिलेश यादव जी को जवाब देना चाहिए। और किन किन नियमों को उल्लंघन करके कंपनियों को ठेके दिए गए, इसका भी उनको जवाब देना चाहिए। उत्तर प्रदेश के अंदर इस समय पूरी तरह से अराजकता है। भाजपा ने स्पष्ट तौर से कहा है कि हमारी सरकार आने के बाद उत्तर प्रदेश के अंदर जो बूचड़खाने हैं, जिस दिन सरकार शपथ लेगी उसी दिन बूचड़खाने उत्तर प्रदेश के अंदर बंद हो जाएंगे। हम दुधारू पशुओं की गर्दन पर छुरी चलना बर्दाश्त नहीं करते। हम चाहते उत्तर प्रदेश के अंदर दूध और दही की नदियां बहें। दूसरी बात, मैं यह कड़ाई पूर्वक समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री अखिलेश यादव जी से पूछना चाहता हूं तो उनके एक प्रवक्ता ने हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अमित शाह जी को आतंकवादी शब्द का प्रयोग किया है। उनके खिलाफ उन्होंने क्या कार्रवाई की है, वो जबान पर लगाम लगाने का कदम उठाते हैं कि नहीं उठाते हैं, अन्यथा Bharatiya Janata Party भी उसका जवाब देने का काम करेगी। मेरी ओर से इतना ही कहना है, आप सब कुछ पूछना चाहें। और आज का मतदान बहुत जबरदस्त रहा है। मैं उत्तर प्रदेश के, ये तो 14 वर्ष के पापों की जांच, भ्रष्टाचार की जांच होगी। देखिए, इस समय सपा, बसपा, कांग्रेस या तीनों माननीय नरेंद्र मोदी जी से जबरदस्त गुस्से में। उनको यह लगता है कि मोदी जी ने कहा था कि न खाऊंगा न खाने दूंगा, उन्होंने ये नहीं कहा था कि जो खाया है उसको भी निकाल लूंगा। इसके कारण से ये सब नाराज हैं और नाराजगी के कारण इस प्रकार के विषय निकालते हैं। लेकिन Bharatiya Janata Party ने अपने संकल्प पत्र में भी कहा है, सपा बसपा के 14 साल के कार्यकाल में हुए भ्रष्टाचार की जांच कराएंगे। दो आने दीजिए, 11 तारीख को सब जिस दिन शपथ लेना है Bharatiya Janata Party की सरकार को, शपथ लेने के तत्काल बाद सारे फैसले हो जाए। अवैध वैध उत्तर प्रदेश के अंदर कत्लखाना नहीं चलेगा। उत्तर प्रदेश के अंदर जो कत्लखाने चल रहे हैं उनको बंद कराएंगे, दूसरे राज्यों का जवाब दूसरे राज्य के लोग देंगे। आप चीज उनको बहुत सारी चीजें जानकारी नहीं होगी मुख्यमंत्री जी को उत्तर प्रदेश के बारे में, वो उनको ये जवाब देना चाहिए। मैं यह जवाब दे रहा हूं कि हमारी सरकार बनते ही उत्तर प्रदेश के अंदर कत्लखाने बंद हो जाएंगे, उत्तर प्रदेश के अंदर हुए भ्रष्टाचार की जांच कराई जाएगी, उत्तर प्रदेश में हुए जमीनों पर कब्जे खाली कराए जाएंगे, उत्तर प्रदेश में महिलाओं के प्रति अपराध को रोकने के लिए हर जिले में 3 महिला पुलिस स्टेशन खोलेंगे, एंटी रोमियो दल भी बनाने का काम करेंगे। उत्तर प्रदेश के अंदर जो हम करने जा रहे हैं उसको हमने अपने संकल्प पत्र के माध्यम से व्यक्त किया। 11 तारीख कोर्ट की गिनती होने जा रही, 300 से ज्यादा भाजपा सीटें जीतने जा रही, भाजपा की सरकार बनने जा रही। भारत, हाँ, मैं अभी मेरे जानकारी में जिस प्रश्न का आप मुझे प्रश्न खड़ा कर रहे हैं उसका उत्तर मेरे पास अभी नहीं है, लेकिन मैं यूपी के अंदर कत्लखाने नहीं चलेंगे, पूरी तरह से बंद हो जाएंगे और हम उत्तर प्रदेश की धरती पर दुधारू पशुओं का खून नहीं बहने देंगे। यहाँ दूध बहे दही बहे, ऐसा। हाँ।
हाँ हाँ हाँ, देखिए, मैं एक ही बात बताना चाहता हूं, श्री अखिलेश यादव जी और श्री राहुल गांधी जहां भी जाते हैं वहां पर एक ही नारा सुनाई देता है कि राहुल अखिलेश तुम संघर्ष करो, हम मोदी जी के साथ।
विनीता जी,
हाँ हाँ जी, मेरे मंत्री नहीं, वो रामदास अठावले जी गठबंधन के मंत्री हैं, उन्होंने क्यों कहा है मैं नहीं जानता, उनको उत्तर प्रदेश की स्थिति हो सकता ना जानकारी हो। भाजपा 300 से ज्यादा सीटें आज के चुनाव में भी एक तरफा विजय Bharatiya Janata Party की हुई है और मेरे पत्रकार मित्र भी यह सब जान गए हैं कि 11 तारीख को क्या होने वाला है। मैं चाहता हूं कि आप जो सच है वह आप जब जान ही गए हैं तो लोगों को इससे अवगत करा दें। भाजपा 300 से ज्यादा सीटें निश्चित तौर से जीत करके सरकार बनाने जा रही है।
विनीता जी, विनीता जी,
हाँ, एक मिनट, हाँ, Bharatiya Janata Party ने अभी उत्तर प्रदेश के विकास की दृष्टि से जो रोड मैप रखा है उसमें बुंदेलखंड के लिए बुंदेलखंड विकास बोर्ड और पूर्वांचल के लिए पूर्वांचल विकास बोर्ड का गठन करके व्यापक विकास करना यह हमारी प्राथमिकताओं में से।
अजीत जी हिंदुस्तान से, अजीत जी,
राज्य का विषय भी नहीं। भाजपा सरकार शपथ लेने के तत्काल बाद लोकायुक्त के हाँ हाँ हाँ, Bharatiya Janata Party, आप सभी पत्रकार मित्रों को मैं बता दूं, भ्रष्टाचार के जिन आरोपों की जांच के बाद मुख्यमंत्री कार्यालय में फाइलें डंप हैं, वो डंप नहीं है, वो सपा सरकार के और बसपा सरकार के जो विश्वस्त अधिकारी बन करके दोनों सरकारों में काम किए हैं, उन अधिकारियों के माध्यम से कार्रवाई न करने के लिए मुख्यमंत्री जी ने सौदेबाजी की है।
अजीत जी, अजीत जी हिंदुस्तान से,
एक एक कर, हाँ हाँ हाँ, अरे मान लीजिए आ रही है, आप उसको क्या है। हाँ हाँ, चलिए, धन्यवाद आपको। Bharatiya Janata Party उत्तर प्रदेश को आपने सुना है 2014 में कांग्रेस मुक्त भारत देश, और 2017 का नारा ही है सपा बसपा मुक्त उत्तर प्रदेश। ये तीनों हट गए, सब कुछ हट गया।
आप अजीत जी हिंदुस्तान से।
देखिए, Bharatiya Janata Party को तो फायदा ही फायदा। महाराष्ट्र का चुनाव इस बात का संकेत है कि मोदी लहर पूरे भारत के अंदर जैसी चल रही थी उससे तेज चल पड़ी है। उस हवा के सामने सपा, बसपा, कांग्रेस कोई टिक नहीं पा रहा। जी, जैसे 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 आप सब मित्रों के माध्यम से मुझे जानकारी मिलती जा रही है, वैसे वैसे मैं आपको जानकारी देता जा रहा हूं। वरना नहीं, हमें फीडबैक मिल रहा था, फीडबैक मिलने के बाद हम लोग लगातार आपको जानकारी दे रहे थे। सपा बसपा दोनों के बारे में मैंने सदा कहा है कि दोनों में कोई अंतर नहीं है, एक सांपनाथ है, दूसरा नागनाथ, और इन दोनों के कारण से मेरे प्रदेश की बर्बादी हुई है और बर्बादी करने वालों को बर्बादी करने की सजा जरूर मिलेगी। धन्यवाद।
धन्यवाद मित्रों। जलपान है, जलपान करके आप सब मित्र जाएं।